आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Next question number four की बात करेंगे। Which of the following sets is not finite? Finite set कहते हैं जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स काउंट कर सकते हैं, और नॉट finite मतलब इनफाइनाइट सेट जिसमें एलिमेंट्स को हम काउंट नहीं कर सकते। तो यहाँ पर हमारे सामने चार ऑप्शन है, basically option one, option two, option three, option four, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन क्या कह रहा है, ये गलती से ऑप्शन इधर लिखा हुआ आ गया, the same option is written here. तो इनमें इनको कैलकुलेट करना पड़ेगा, थोड़ा सा करना पड़ेगा। X square plus Y square जो है लेस देन इक्वल टू वन, और यहाँ पे एक्स प्लस वाई, ठीक। सो नॉट finite मतलब एक्स और वाई की इनफाइनाइट वैल्यूज हैं। तो ये आपने छोटी क्लासेस में पढ़ते हैं। तो यहाँ पर ये जो देख रहे हो एक सर्कल है, बाकी डिटेल में हम इनके बारे में और पढ़ेंगे। ये एक सर्कल की इक्वेशन होती है, समझना आराम से। X square plus Y square less than one, तो ये वैल्यू जो है वन कॉमा जीरो, ये है जीरो कॉमा वन। ये कह रहा है वन से छोटा, मतलब ये सारा ये वाला पार्ट इमेजिन कर रहा है, ठीक है, ओके। ये एक लिख रखा है x plus Y equal to one, तो x की जगह वन रखेंगे तो y ज़ीरो, तो ये, और जब x की जगह ज़ीरो रखेंगे तो y वन, तो ये, तो बेसिकली इन दोनों को ज्वाइन करेंगे ऐसा कुछ। अब ये कह रहा है कि x प्लस वाई की वैल्यू जो है वन या वन से बड़ा, तो आप ये पुट करके देख लो जीरो कॉमा जीरो एलिमेंट, तो zero plus zero greater than equal to one, यहाँ से आ गया zero greater than equal to one, तो ये हमारा ये वाला कंसीडर करेगा। तो इसमें ये पार्ट आ रहा है, तो इसके बीच में कितने सॉल्यूशन आएंगे, इनफाइनाइट, ठीक है। तो ये सेट भी कैसा है अपना, इनफाइनाइट सेट। वो हमसे पूछ रहा है कि कौन सा finite होगा, तो ये ऑप्शन आंसर नहीं है। चलो ऑप्शन टू को देखें कि यहाँ पर दे रखा है x square plus Y square less than one, है ना, और less than x plus Y, और ये था रियल नंबर, ये है इंटीजर, दोनों में डिफरेंस है। ये रियल नंबर है तो यहाँ पर इनफाइनाइट था, यहाँ पर इंटीजर की बात हो रही है, ठीक है। सो यहाँ पर आप लिख x square plus Y square लिखा है लेसर देन और equal to one, lesser than और equal to x plus Y, the same thing जो अभी हमने डिस्कस किया था वही लिखा हुआ है। तो यही डायग्राम बनने वाला है, बट यहाँ पर कह रहा है इंटीजर के बारे में। तो आप आराम से देखो कि ये वन था, वन कॉमा जीरो, ये जीरो कॉमा वन, एक्स और वाई दोनों ही इंटीजर होना चाहिए। तो इस बीच में, इस बीच में कौन सा इंटीजर आ रहा होगा, जीरो से वन के बीच में कोई इंटीजर नहीं होता, जीरो से वन के बीच में कोई इंटीजर नहीं होता, और सॉल्यूशन जो आंसर है वो हमारा जीरो से वन के बीच में ही है। तो यहाँ पर इसका सॉल्यूशन जब वो कह रहा है कि एक्स और वाई क्या हो इंटीजर, सो नो सॉल्यूशन, क्या आएगा बच्चों, नो सॉल्यूशन। तो यहाँ पर फाई, तो ये finite सेट आ गया है, तो ऑप्शन नंबर टू जो है हमारा करेक्ट आंसर।
आगे हम चेक करेंगे ऑप्शन नंबर थ्री को, इसको बात करें तो यहाँ पर फिर वही x square less than equal to y greater than equal to mod x, ये बात आ रही है। तो ये क्या है हमारा बनेगा, मॉड एक्स बनता है इस तरीके से। और एक्स स्क्वायर वाई की बात करें, आप वैल्यूज पुट कर करके बनाएंगे, बाकी थोड़ा सा हम आगे बढ़ेंगे, हम इनको और डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक्स स्क्वायर वाई क्या होता है अपना, एक पैराबोला, बेसिकली इस तरीके से ग्राफ बनता है। वो कह रहा है कि इसकी वैल्यू वाई की वैल्यू छोटी है, तो हमारा ये आ रहा है, एक सेकेंड, वो कह रहा है कि मॉड एक्स की वैल्यू बड़ी है वाई से, वाई की वैल्यू से, तो यहाँ पर कोई पॉइंट ले लिया जीरो कमा वन, तो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो ये वाला कंसीडर करेंगे, ठीक है। यहाँ पर अगेन मैंने जीरो कमा वन लिया तो वन बड़ा है आराम से, तो ये वाला पोर्शन जो है आंसर में नहीं आएगा, ये वाला पोर्शन जो है अपना आंसर में नहीं आएगा। तो कौन सा आ रहा है, ये पूरा, ये पूरा के पूरा आ रहा है। इसको मैं फिर से एक्सप्लेन कर रही हूँ कि वो कह रहा है कि मॉड एक्स की वैल्यू वाई से बड़ी है, तो मॉड एक्स हमने कोई भी पॉइंट ले लिया रैंडम, इसको और अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं। हम्म, वाई, तो हमने मॉड एक्स बनाया, मॉड एक्स कैसे बनेगा, ऐसे, और उसी पर बनाया mod sorry x square equal to y, तो वो बनेगा कुछ ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहा है, अच्छा which of the following set is not finite, okay question समझो आराम से। वो कह रहा है कि कौन सा जो सेट है वो finite नहीं है, तो ये इनफाइनाइट निकाल दिया, ये कैसा था, finite सेट था, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे, वो कह रहा है कि मॉड एक्स छोटा है वाई से, यहाँ पर पॉइंट है जीरो कॉमा वन, तो पुट करेंगे तो one less than zero which is not clear, तो ये वाला पार्ट ले रहा है, ये वाला पार्ट आएगा इसका आंसर में, इधर वाला, और इधर हम बात करेंगे तो ये डिस्कस करेंगे तो इनके बीच में कॉमन पार्ट ये आ रहा है, अगेन ये वैल्यू वन है, ये जीरो, ये कह रहा है कि एक्स वाई इंटीजर है, तो यहाँ पर भी इनका आंसर क्या है, phi, x y belongs to phi, कुछ भी यहाँ पर हमारा सेट में नहीं आएगा, so this is also finite set. तो ये भी finite है। क्वेश्चन पूछ रहा था कि विच इज नॉट finite, तो इनफाइनाइट में option number one is the answer, इतना पता चल गया कि ये आंसर है। अच्छा यहाँ पर भी बोल रखा है कि एट इज इंटीजर, तो which is also not correct, ठीक है। So option number one is the correct choice, option number one जो हमारा करेक्ट आंसर है। इज इट क्लियर? ये हमारा आंसर है विच इज नॉट finite, ठीक।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।